Welcome to my YouTube channel Language Legacy दोस्तो आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Emily Dickinson की पोयम I Heard a Fly Bus When I Died इस पोयम को 1862 में लिखा गया था पोयम को चार क्वाटरिंस में डिवाइड किया गया है और 16 Lines की पोयम है पोयम की राइमिंग स्कीम ABCB की फॉर्म में है इस पोयम की थीम Death and Mystery of Death है इस पोयम में पोयेट After Life expect कर रही है After Life का मतलब होता है Death के बाद की Life इस पोयम में पोयेट हमको बताती है कि जब उनकी Death हुई या जिस मुमेंट में उनकी Death हो रही थी तब वहाँ पर क्या हुआ था उन्होंने क्या देखा था या फिर क्या फील किया था पोयेट का बर्थ 10 दिसमबर 1830 और डेथ 15 में 1886 में हुई थी शी वाज अन अमेरिकन पोयेट और उन्होंने लगबग 1800 पोयेम्स लिखी थी उनकी कुछ फेमस पोयेम्स में I measure every grief I meet because I could not stop for death है एमिली की पोयेम्स की थीम ज्यादा तर death और immortality हुआ गरती थी दोस्तों एमिली अपनी पोयेम्स में कभी भी title नहीं दिया करती थी और इसलिए उनकी पोयेम्स की first line को ही उन पोयेम्स का title बनाया गया चलिए बिना देरी के start करते हैं हमारी पोयेम I heard a fly buzz when I died मुझे एक मक्खी के पंक फरफडाने की आवाज आई जिस मूमेंट में में मर गई The stillness in the room उस कमरे में इतनी शान्ती थी Was like the stillness in the air between the heaves of storm जैसे तुफान के बाद या तुफान के बीच में जो शान्ती चा जाती है उस समय उस कमरे में वैसी ही शान्ती थी यानि वैसा ही सनाटा उस कमरे में था The eyes around had run them dry मेरी death पर जो लोग आये थे और मेरे deathbed के आसपास खड़े हुए थे वो मेरे लिए इतना रो चुके थे और अब उनके आखों के आसो सूख चुके थे And breaths were gathering firm for the last onset और सभी लोग अपनी सांसों को थाम कर मेरी death आने का बेट कर रहे थे कि कैसे मेरी death होगी और कब किस moment में मैं मर जाऊंगी When the king be witnessed in the room और कब इस कमरे में king आएंगे और मुझको अपने साथ ले जाएंगे दोस्तों यहाँ पर king का मतलब God है I will my keepsakes signed away मैंने अपनी wills पर sign कर दिया What portion of me be assignable और जिन भी चीजों के मैं हिस्से कर सकती थी मैंने उनके हिस्से अपनी family members की बीच में कर दिये और तब ही अचानक से वहाँ पर एक मक्ही आ गई वो मक्ही पूरे कमरे में ऐसे भरना रही थी मानो उसे पता ही नहीं था कि उसको जाना कहा है दोस्तों यहाँ पर blue with blue का मतलब है जो candle जब भुजने वाली होती है तो उसकी flame का color blue हो जाता है और वो blue color यहाँ पर ओमेन बताया है यानि एक पूर्व सूचना बताई है किसकी death की ठीक है तो वो मक्ही पूरे कमरे में बना रही थी और candle का वो जो blue color था वो भी ओमेन था मक्ही का बनाना भी death का ओमेन था तो यह दोनों symbol death के थे between the light and me और तभी वो मक्ही फडफडाती हुई रोश्नी और मेरे बीच में आ गई and then the windows failed and then I could not see to see और धीरे धीरे उन windows से आने वाली रोश्नी फीकी पड़ गई और मुझे सब कुछ दिखाई देना बंध हो गया यानि मेरी death हो गई I hope दोस्तों आपको यह मेरी summary समझाई होगी इस poem में poet ने हमको उस moment को बताया जिस moment में किसी भी इंसान की death होती है अगर आपको मेरी summary समझाई हो तो do like, share, comment and subscribe to my YouTube channel Language Legacy and मुझे comment section में बताईएगा कि आप लोग मेरी next वीडियो में कौन सा topic देखना पसंद करेंगे Thank you so much for watching